अगले वीडियो में हमने इस बुक में पेस दंबर 7, पेस दंबर 8 और पेस दंबर 9 की पैटन लिखी थी और आप सबने homework भी कर लिया होगा अब next देखते हैं पेस दंबर 10 पर रेड लाइन से स्टाट करके ब्लू लाइन तक कव यह ट्रेस वाली लाइन कंप्लीट हो गई अब नीचे देखते हैं रेड लाइन से स्टाट करके ब्लू लाइन तक कव रेड लाइन से स्टाट करके ब्लू लाइन तक इस तर आपको इस पैटन की यह फोर लाइन कंप्लीट करने हैं अब नेक्स पैटन देखते हैं नेक्स पैटन सिर्फ ब्लू लाइन में ही करनी है यहां से जॉइंट करके फिर से ब्लू लाइन से बाहर नहीं जाना चाहिए यह ट्रेस वाली लाइन फिनिश हो गई अब नीचे देखते ब्लू लाइन में याद है ना ब्लू लाइन से बाहर नहीं जाना चाहिए इस तरह आपको इस पैटन की ये 4 लाइन कंप्लेट करने है अब नेक्स पैटन देखते हैं जो है पेज जंबर 11 पर रेड लाइन से स्टार्ट करके ब्लू लाइन तक स्लांटिंग लाइन और वहीं से फिर से दूसरी स्लांटिंग लाइन स्लांटिंग लाइन स्लांटिंग लाइन रेड लाइन से स्टार्ट करके ब्लू लाइन तक स्लांटिंग लाइन वहीं से जोइन करके फिर से स्लांटिंग लाइन इस तरह आपको ये ट्रेस वाली लाइन फिनिश करनी है ये ट्रेस वाली लाइन फिनिश हो गई अब नीचे देखते हैं रेड लाइन से स्टार्ट करके ब्लू लाइन तक स्लांटिंग लाइन और वहीं से नीचे स्लांटिंग लाइन स्लांटिंग लाइन, स्लांटिंग लाइन रेड लाइन से स्टाट करके ब्लू लाइन तक और फिर वाई से जॉइंट करके फिर से नीचे स्लांटिंग लाइन इस तर आपको इस पैटन की ये फोर लाइन फिनिश करनी है अब नेक्स पैटन देखते हैं नेक्स पेटन भी सिर्फ ब्लू लाइन में करनी है आप सबको पता यह कौन सी पेटन है सरकल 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 ब्लू लाइन से बाहर नहीं जाना चाहिए जो डॉट्स दिये हैं उसी पर अच्छे से यह सरकल करना है यह ट्रेस वाली लाइन कंप्लीट हो गई अब नीचे देखते हैं सरकल सरकल सिर्फ ब्लू लाइन में ही करना है ब्लू लाइन से बाहर नहीं जाना चाहिए इस तर आपको इस पेटन की भी यह फोर लाइन कंप्लीट करनी है तो आज हमने वान, टू, थ्री, फोर पेटन सी खिये उसका आपको हमबक करना है इस बूप की आज तक हमने जितने भी पेटन सीखी है उस पर से जो आलफाबेट्स आते है उस आलफाबेट्स का हम रिविजन करेंगे अब हम नेट्स वीडियो में मिलेंगे तब हम अलफाबेट्स का रिविजन करेंगे झालफाबेट्स का रिविजन करेंगे झाल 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 झाल